अस्सलाम वालेकुम। आज हम कर रहे हैं कलर्स ऑफ पाकिस्तान की कॉम्प्रिहेंशन। उसमें आज हम करेंगे vocabulary building. What is vocabulary? Vocabulary क्या होती है? Vocabulary is commonly defined as all of the words known and used by a particular person. Vocabulary जो है ज़ख़ीरा अल्फाज को कहते हैं। हमें वो अल्फाज जिनको हम जानते हैं और उनका इस्तेमाल भी जानते हैं। Words are the starting points. Without words, no one can talk about people, places or things, about actions, relations or states. अल्फाज जो होते हैं उनसे हम शुरू करते हैं। अगर हमें हमारे पास अल्फाज ना हों तो हम लोगों के बारे में, जगहों के बारे में, अशिया के बारे में और जो अमाल हैं और जो रिश्ते हैं और जो हालतें हैं उनके बारे में बात नहीं कर सकते। तो किसी भी ज़ुबान को सीखने के लिए उसके अल्फाज का जानना बहुत ज़रूरी होता है। Therefore, acquiring an extensive vocabulary is one of the largest challenges in learning a language. कोई भी ज़ुबान जब हम सीखते हैं तो उससे सबसे बड़ा जो मरहला होता है वो वोकेबलरी या ज़ख़ीरा अल्फाज को सीखना होता है। Word knowledge is essential for comprehension. किसी भी चीज़ को समझने के लिए अल्फाज के मुतल्लिक इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला वर्ड है कल्चर। कल्चर का मानी English में है अ वे ऑफ लाइफ, ज़िंदगी गुजारने का तरीका। और कस्टम, कस्टम्स कहते हैं रस्म रसूमात को, एंड बिलीफ्स ऑफ पीपल, और लोगों का उसके बारे में जो ईमान होता है, यानी ज़िंदगी गुजारने का तरीका और रस्म व रवाज, ये सारे मिलकर कल्चर तरतीब देते हैं। Traditions, transmission of customs or beliefs from generation to generation. जब यही कल्चर जो है वो रस्म व रवाज जो और जो हमारे तौर तरीके होते हैं एक नस्ल से दूसरी नस्ल को मुंतकिल होते हैं तो ट्रेडिशंस बन जाते हैं। ट्रेडिशंस को Urdu में रवायत, रवाज, रीत या रस्म कहते हैं। डिस्टिंक्टिव को English में कहते हैं स्पेशल एंड यूनिक, ख़ास, यूनिक, अकेला। जैसे बहुत सारे लोगों में से ये एक बंदा जो आगे खड़ा है ये स्पेशल है, मखसूस।
Distinctive, special and unique, मखसूस। फिर है cheerful, noticeably happy and optimistic, जो खुश नज़र आए और पुरउम्मीद हो। और Urdu में इसको कहते हैं खुश मिजाज, cheerful. Dominate, be the most important or conspicuous person or thing in. आप देखें कि इसमें से सबसे ज़्यादा अहम है, सबसे ज़्यादा नुमाया है इन फूलों में से। तो डोमिनेट वो होता है जो सबके ऊपर राज करता है, जो सबसे ज़्यादा नुमाया होता है। नुमाया Urdu में डोमिनेट का मतलब नुमाया है। तो प्यारे बच्चों, इसी तरह पाकिस्तान का भी एक मतलब है। जब हमने पाकिस्तान बनाया तो एक नारा लगाया, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस नारे का मतलब जानने के लिए कैसे हम जान सकते हैं? जब हम कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे। कुरान मजीद अल्लाह की भेजी हुई किताब है। हमें इसको सोच समझ कर तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए, क्योंकि जब तक हमें किसी चीज़ मानी नहीं आते, हम इल्म हासिल नहीं करते, हम उससे फ़ायदा नहीं उठा सकते। तो आज से English और Urdu पढ़ने के साथ साथ कुरान मजीद को भी समझ कर पढ़ें। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।